Hello friends, welcome to my channel Learn English with Cherry once again. आज का हमारा टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है, that is how to memorize something, how to memorize English words और english vocabulary words. तो इसमें कई बार आपको लगता होगा कि हम कुछ vocabulary words याद तो करते हैं लेकिन उसके बाद भूल जाते हैं या फिर वो हमें याद ही नहीं हो पाते, तो उनको हमें स्किप करना पड़ता है। तो अगर आपके साथ ऐसा कुछ है तो आप ज़रूर ये वीडियो एंड तक देखिए। मैं आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूंगी जिसमें आप कुछ मेथड सीखेंगे जिससे आप vocabulary words को याद रख पाएंगे। अगर आपके घर में कुछ बच्चे हैं जो कि अभी स्टडी में इन्वॉल्व हैं, ये उनके लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। तो इसमें कुछ ऐसे मेथड्स हैं जैसे कि Visualization method या फिर स्टिकी नोट मेथड्स या by creating links of the words. तो इस तरह से let's continue with the first one. Visualization method में जो है कि वो ज़्यादातर हम पिक्चर्स के थ्रू वर्ड्स को याद रखने की कोशिश करते हैं। इसको ज़्यादा एक्सप्लेन करने से पहले I will give you a demo. आपको कुछ वर्ड्स दिखाए जाएंगे और कुछ पिक्चर्स, और बाद में आप ये खुद ही देख सकते हैं कि आप किसको ज़्यादा रिकॉल कर सकते हैं, सिंपल वर्ड्स को या पिक्चर्स को। So let's start. First is pompous, second is timid, digest, book, foolish, cycling, surprised. अब आप मुझे बताइए कि कितने वर्ड्स ऐसे हैं जिनको आप रिकॉल कर सकते हैं। ज़रा रिपीट कीजिए और काउंट कीजिए। Now I'll show you some words with pictures. Are you ready for this test? So let's continue. A girl is moving on a road, and she saw some people who were agitating against something. And she also saw a man who was talking on mobile. And she also saw a baby playing with the ball. अब आप फिर से रिकॉल करिए उन वर्ड्स को जो मैंने अभी आपको बताए हैं और कंपेयर कीजिए उन दोनों प्रोसीजर्स को कि आप ज़्यादा वर्ड्स किस में रिकॉल कर पाए। यही सेम चीज़ मैं आपको बताना चाहती थी कि अगर आपको कोई चीज़ लर्न, कोई वर्ड, कोई सेंटेंस नहीं लर्न हो रहा तो उसको पिक्चर्स उसके साथ जोड़ लीजिए, पिक्चर्स के साथ जोड़ लीजिए, कोई स्टोरी में उसकी बना लीजिए, so that you can learn it easily. Let's discuss our second memorization method. What's that? That is the use of sticky notes. Sticky notes क्या है वो आपने शायद देखे तो होंगे मार्केट में, कुछ इस तरह से दिखते हैं जिसके दोनों तरफ हम लिख सकते हैं। तो आपको करना क्या है कि अपनी एक लिस्ट तैयार करनी है उन वर्ड्स की जो कि आपको लर्न नहीं हो रहे। ज़्यादा नहीं, 5 to 10 words की स्टार्ट करिए और जो आपका फ्रंट साइड है स्टिकी नोट का उसके आगे वो वर्ड लिख दीजिए और जो उसकी बैक साइड है उसके ऊपर आप उसका मीनिंग या hindi में या किसी भी लैंग्वेज में लिख दीजिए। तो उसको लिखने के बाद जहां आप सबसे ज़्यादा रहते हैं, maybe your study table, maybe your almirah in your room, कुछ भी वहां पे उसको पेस्ट कर दीजिए और आते जाते कोशिश करिए उन वर्ड्स को रीड करने की। और जैसे ही आप उन वर्ड्स को रीड करेंगे और एक आध बार आप उसका मीनिंग देखेंगे, आप उसको रिकॉल करने की कोशिश करेंगे और फाइनली एक दो दिन में आपको लगने लगेगा कि ये words तो आप 3।
Let's discuss our next method, that is number
इसमें क्या है, इसमें है कि क्रिएट कर सकते हैं आप लिंक वर्ड का किसी भी दूसरे वर्ड के साथ जो आपको ऑलरेडी याद है या फिर किसी भी पिक्चर के साथ। Let's discuss, जैसे ये वर्ड है that is surly. Surly word जैसे कि इसका मीनिंग है बैड टेम्पर्ड और रूड, राइट। अब बैड टेम्पर्ड और रूड को कैसे हम किसी चीज के साथ कोरिलेट करेंगे? तो मान लीजिए कि आप ये जो वर्ड है SUR sir, इसको हम थोड़ा सा रिप्लेस करते हैं SIR sir के साथ, SIR sir के साथ। तो सर से हमें टीचर की याद आती है। तो टीचर मीन्स कई हमें टीचर गुस्से वाले भी होते हैं, जो सर गुस्से वाले होते हैं, तो थोड़ा सा उसका कोरिलेशन इसके साथ बना के जब हम सरली वर्ड को याद रखेंगे, बैड टेम्पर्ड और रूड, तो हमें एकदम से याद आ जाएगा। नेक्स्ट जो है that is, एक और एग्जांपल लेते हैं, that is mirth. Mirth जो है, मर्थ को किसी चीज़ के साथ रिलेट अगर आप कर सकते हैं इससे, जैसे मैंने पहले आपको दिया, या फिर इसका एक राइमिंग वर्ड हम ले लेते हैं बर्थ, राइट। तो बर्थ में जो होता है, हमें हमेशा हैप्पीनेस होती है जब किसी का बर्थ होता है, तो हम इस तरह से मर्थ और बर्थ राइमिंग वर्ड बना के भी उसको याद रख सकते हैं कि ये उसके साथ मिलता जुलता है। One more example is there, that is timid. अब जैसे ये टिमिड है, इसका अगर वैसे ही जैसे मैंने आपको अभी बनाया, अगर आपके माइंड में कुछ ऐसा क्लिक करते हैं तो आप कर सकते हैं। एक और मेथड मैं आपको बता देती हूँ कि आप इसका कोई पिक्चर ढूंढ लीजिए इससे रिलेटेड जिसमें शाय फील कर रहा हो, कुछ इस तरह की, या आप ड्रॉ कर लिए एक छोटा सा फेस, उसके ऊपर उसने हाथ से कवर किया, शाय, it's feeling shy. तो इस तरह से आप बहुत सारे वर्ड्स को लर्न कर पाएंगे, क्योंकि वर्ड के साथ आपको एकदम से कोई पिक्चर याद आ जाएगी, तो पिक्चर से ऑटोमेटिकली आपको वर्ड याद आ जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे मेथड्स हैं जिससे आप वर्ड्स के मीनिंग याद रख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि पिक्चर ये ड्रॉ करना तो मेरे बस की बात नहीं है, you just go to Google and search करिए इमेजेस में जाकर कुछ उस वर्ड से रिलेटेड इमेजेस, तो आप इजीली कुछ उसमें से ले पाएंगे। लाइन ड्राइंग सर्च कर लीजिए तो ज़्यादा बेटर होगा। अगर आपको मेरे इस वीडियो में कोई भी चीज़ पसंद आई तो प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर प्रेस कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मे बी ये उनकी कुछ हेल्प कर पाए। And please don't forget to hit the subscribe button. Okay, bye bye.